नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर नौ, और इसके साथ ही आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जो है NCERT official और NCERT PM eVidya class number नौ। आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरेक्शन में। और अपने सभी देखने वालों को हम बता दें कि हम इस सत्र में किस विषय पर बात करने वाले हैं। हम सोशल साइंस के नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए टॉपिक लेकर आए हैं, जिसमें आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। और बच्चों वो टॉपिक है Electoral Politics. और Electoral Politics पर आपको ढेर सारी जानकारी देने के लिए हमारी विशेषज्ञ हैं जो आपको बताएंगे कि ये क्या होता है और ये क्यों ज़रूरी है। और अगर हम डेमोक्रेसी की बात करें, क्योंकि हम एक लोकतांत्रिक देश हैं, तो उसमें इलेक्शंस यानी कि चुनाव कितने ज़रूरी हो जाते हैं और किस किस तरह से हो सकते हैं, ये आपको बताएंगे हमारे विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो without any further delay let's quickly meet her. आप हैं मिसेस अशोषिका भदौरिया। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, thank you.
और मैम के बारे में आप सभी को हम बता दें बच्चों कि मैम लेक्चरर पॉलिटिकल साइंस हैं, सर्वोदय कन्या विद्यालय मयूर विहार फेज़ वन दिल्ली से। और आपके मन में कोई भी क्वेरी आ रही हो, आप कुछ ज़्यादा जानना चाहते हैं इस टॉपिक के बारे में या फिर अपना ही कोई एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, तो आप बेझिझक हमसे जुड़ सकते हैं हमारे विभिन्न माध्यमों से। आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine. आप ईमेल के ज़रिए भी अपनी बातें हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class ninth at the rate C I T dot N I C dot I N. अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं यानी कि N C E R T P M eVidya class number nine पर हैं, तो आप लाइव चैट बॉक्स में जाके अपना कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं। ये सबसे तेज़ ज़रिया है हमसे जुड़ने का और हम चाहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बातें हमारे साथ शेयर करें और अपनी चीज़ें और अपने अनुभव हमारे साथ बताएं हमारे एक्सपर्ट को। तो अब हम शुरू करते हैं अपने आज के इस सत्र में। हम ये सत्र शुरू करेंगे क्योंकि हम Electoral Politics पे बात करें जो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
जी, जी।
चुनावी सरगर्मी के बारे में या गतिविधियों के बारे में हम बात करने वाले हैं।
जी, जी।
यहाँ पर मैम हम आपसे जानना चाहेंगे, अगर हम डेमोक्रेसी की बात करें, क्योंकि एक लोकतांत्रिक देश में ही चुनाव होते हैं, तो क्यों ज़रूरी है?
हम्म।
और अगर हम चुनावों की बात करते हैं तो हालिया हमारे देश में भी अभी लोकसभा चुनाव हुए हैं 2024 के, तो उसके बारे में भी हम आपसे जानना चाहेंगे मैम।
जी, जी, बिल्कुल। जी, जी। बहुत बढ़िया सवाल किया आपने और इसमें मुझे एक पॉइंट नज़र आया कि जो चुनाव हैं वो किसी भी लोकतांत्रिक देश का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है।
जी। हम्म।
पर इसका मतलब बिल्कुल नहीं है कि जो देश लोकतांत्रिक नहीं है वहाँ चुनाव नहीं होते।
ओके, हम्म, जी।
चुनाव वहाँ भी होते हैं, पर वहाँ के तरीके डिफर करते हैं।
जी।
अब आपने लोकसभा चुनाव को मेंशन किया, तो हाल ही में 18वीं लोकसभा का चुनाव संपन्न हुआ है और इस लो, इस लोकतंत्र के महायज्ञ में हम सभी ने कोई ना कोई हिस्सेदारी अदा की है।
हम्म। जी।
तो चुनाव बहुत महत्वपूर्ण होते हैं लोकतंत्र को रिवाइव करने के लिए, उसको सशक्त करने के लिए, क्योंकि चुनावों के माध्यम से ही कहीं ना कहीं जनता सरकार की अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करती है।
हम्म।
एक एक पारदर्शिता आती है सिस्टम में।
राइट।
They have a reason to hold. उनको पता है कि पाँच साल अगर वो सत्ता में आए हैं और अपने एजेंडा की भरपाई नहीं करेंगे, उसकी पूर्ति नहीं करेंगे, तो फिर अगले पाँच साल जब खत्म होने पे आएँगे तो अगले चुनाव में किस मुंह से वो उस जनता के सामने जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए चुनाव कहीं ना कहीं सत्तारूढ़ दल की अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करता है। तो डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने में चुनावों की बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका है।
हम्म।
चूँकि लोकसभा चुनाव का जिक्र हुआ है तो इस बार के लोकसभा चुनाव बहुत ही इंटरेस्टिंग थे। सभी को पता है अठारहवीं लोकसभा के चुनाव थे और टोटल 543 सीट्स पर चुनाव हुए। ये चुनाव सात फेज में हुए।
हम्म।
पहला फेज 19 अप्रैल से स्टार्ट हुआ और सातवां फेज खत्म हुआ एक जून को। अगर चुनाव के रिजल्ट्स की बात करें तो वो पार्टी जो हाईएस्ट नंबर ऑफ सीट्स लाई है वो रही बीजेपी 240 सीट्स के साथ, followed by Congress with 99 seats, Samajwadi Party 37 seats. और इस चुनाव में भी फिर से एक बार एनडीए सरकार, जो कि एक गठबंधन की सरकार है, उन्हीं का रूल आया है और उनके जो मेन एलाइज हैं एनडीए के, वो हैं तेलुगु देशम पार्टी जो कि आंध्र प्रदेश से है तथा जनता दल यूनाइटेड जो कि बिहार से है।
हम्म। हम्म।
साथ ही साथ में this was the largest ever election surpassing the previous elections और करीबन करीबन 44 डेज तक ये चुनावी प्रक्रिया चली।
हम्म।
आपको बताना चाहूंगी जो हमारा प्रथम आम चुनाव हुआ था वो भी उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर बावन, मतलब अक्टूबर में स्टार्ट हुआ था और उसकी चुनावी प्रक्रिया फरवरी उन्नीस सौ बावन में जाके समाप्त हुई थी। तो it was a long process, करीबन पाँच महीने लगे थे और वर्तमान के लोकसभा चुनाव भी इसी विस्तृत रूप से हुए हैं।
okay. राइट। हम्म।
महिलाओं के प्रतिनिधित्व की बात अगर मैं करूं तो 2024 का चुनाव या फिर 2019 का लोकसभा चुनाव में आप देखेंगे कि इस बार महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन थोड़ा सा कम हुआ है, क्योंकि 2019 के चुनावों में 78 एमपीज इलेक्ट हुए थे और वर्तमान में चौहत्तर या फिर 74 हैं।
हम्म। हम्म।
राजनीतिक दलों की बात करूं तो 2019 में 36 राजनीतिक दल थे जो लोकसभा में भागीदार थे, इस बार 41 पार्टीज हैं। अगर महिलाओं के रिप्रेजेंटेशन की बात करूं ना तो हम देखेंगे हम कई देशों से बहुत पीछे हैं, क्योंकि साउथ अफ्रीका में 46% महिलाएं एमपीज हैं, यूनाइटेड किंगडम में 35% हैं, अमेरिका में 29% हैं।
हम्म। हम्म।
एक भारत देश ही ऐसा है जो इतना विशाल जनतांत्रिक देश है, तब भी महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन सिर्फ 14% है।
जी। जी, चौदह परसेंट।
जी।
जी।
हम्म।
आपने सवाल किया था कि चुनावों की आवश्यकता क्यों होती है, तो चुनावों की आवश्यकता इसलिए होती है कि जनता खुद चुन सके, जनता अपने नेताओं को खुद चुन सके, वो डिसाइड कर सके कौन सा राजनीतिक दल उनके लिए नीतियां बनाएगा, कौन सी पॉलिसीज बनाएगा, कौन उनके लिए निर्णय लेगा।
हम्म।
तो एक तरीके से जनता अपना राजनीतिक अधिकार एक्सरसाइज करती है चुनावों के माध्यम से।
हम्म।
जी
हम ये जो हमें स्क्रीन पे दिख रहा है कि ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट बात है कि जब हम चुनावों की बात करते हैं तो चुनावों में ऐसा क्या होता है जो कि डेमोक्रेटिक होता है, कि किस तरह से जो चीज़ें हैं वो डेमोक्रेटिक या लोकतांत्रिक तरीके से होती है, ये भी हम आपसे जानना चाहेंगे मैम।
जी, जैसे मैंने पहले ही मेंशन किया था कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ जनतांत्रिक देशों में ही चुनाव होते हैं, जो देश नॉन डेमोक्रेटिक हैं वहां पर भी चुनाव होते हैं।
हम्म।
तो हमारे देश का चुनाव ऐसा क्या स्पेशल है, फीचर्स क्या है स्पेशल जो इसको प्योरली जनतांत्रिक देश बनाते हैं? तो आप देखेंगे कि यहाँ पे यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज या सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार रहता है।
हम्म। हम्म।
18 साल और 18 साल से बड़ा जो भी भारत का नागरिक होगा, he has a right to vote.
हम्म।
और यहाँ हर एक व्यक्ति के वोट का वन वोट वन वैल्यू का सिद्धांत काम करता है।
राइट।
इसको मैं एक्सप्लेन करना चाहूंगी कि फॉर इंस्टेंस अगर कोई टाटा बिरला अंबानी कोई पूंजीवादी वोट दे रहा है और एक सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़ा हुआ भारतीय नागरिक वोट दे रहा है, तो दोनों के ही वोट की कीमत बराबर होगी।
हम्म। हम्म।
किसी भी एक व्यक्ति को उसके स्टेटस के आधार पर वेटेज ज़्यादा नहीं दिया जाएगा।
हम्म।
फिर जितने भी राजनीतिक दल होते हैं, उनके जितने भी उम्मीदवार होते हैं, they are free to contest elections and offer real choices to voters. फिर जो लोकतांत्रिक चुनाव होते हैं वो रेगुलरली हर पाँच साल में होते हैं।
हम्म।
हर पाँच साल में होते हैं तो भाई राजनीतिक दलों पे एक चेक रहता है, क्योंकि उनको पता है कि उन्हें फिर से वोट मांगने जनता के बीच जाना पड़ेगा।
हम्म।
साथ ही साथ में the candidate preferred by the people should get elected and the election should be free and fair. Free and fair से मेरा मतलब हुआ कि यहाँ पे मनी पावर या मसल पावर का प्रयोग नहीं होगा।
जी।
जी
तो मैम जब ये इलेक्शंस होते हैं तो हम देखते हैं कि कई तरह की पार्टीज़ आती हैं, इसमें अलग-अलग पार्टीज़ होती है, नेशनल पार्टी है, रीजनल पार्टीज़ है, तो क्या ये पॉलिटिकल कंपटीशन जो है वो अच्छा है?
जी जी
Is it good?
Renu, मैं तो कहूँगी कंपटीशन जहाँ है वहाँ बहुत ही अच्छा है, क्योंकि जहाँ कंपटीशन होता है वो जो कॉम्पिटिटिव पार्टीज होती हैं एक दूसरे से स्पर्धा करती हैं, एक दूसरे को आउटशाइन करने की कोशिश करती हैं, और इससे फ़ायदा किसका किसका होता है?
Hmm. ओके. Hmm. Hmm. Hmm.
जनता का फ़ायदा होता है, क्योंकि they try to bring good policies in front of the public, क्योंकि भाई उनके सामने जाना है।
जनता का, जी। हम्म। हम्म।
तो रेगुलर इलेक्टोरल कॉम्पिटिटिव जो प्रोसेस होता है ये राजनीतिक दलों के लिए भी एक इंसेंटिव का कार्य करता है।
हम्म।
The leaders, they try to raise the public concerns that will make them popular and increase chances of their electoral victory.
तो जैसे आपको पता ही है, हर राजनीतिक दल जनता को लुभाने की कोशिश करता है, ऐसी पॉलिसीज बनाने की कोशिश करता है कि भाई जनता उनको बार बार हर चुनाव में चुने।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब इस तरीके की पॉलिटिक्स चल रही होती है, कंपटीशन चल रहा होता है, तो इसका एक नकारात्मक पहलू भी ये होता है कि भारतीय समाज जो इतना डाइवर्सिटी से भरा हुआ है, उसके अंदर एक सेंस ऑफ डिसयूनिटी या फैक्शनलिज्म का भी जन्म होता है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि अब राजनीतिक दल अपनी पावर पॉलिटिक्स में, अपनी वोट की राजनीति में छोटे छोटे एलिमेंट जैसे कास्ट, लैंग्वेज, क्रीड, क्षेत्र, इन सब का प्रयोग करते हैं।
हम्म।
तो इससे चुनावी माहौल विशिएट हो जाता है। Party politics is a dirty politics और इस तरह की पॉलिटिक्स का हिस्सा कभी भी सज्जन व्यक्ति नहीं बनना चाहेगा। तो इस कारण क्या होता है, अच्छा व्यक्ति, सज्जन व्यक्ति राजनीति में जाने से रिफ्रेन करता है।
हम्म। हम्म।
और मैं आपको बताना चाहूँगी, भारतीय इस बार का जो वोटर टर्नआउट रहा है वो भी 65 परसेंट रहा है लोकसभा चुनाव में। तो एक तरीके से ये वोटर्स अपैथी शो करता है प्रजातांत्रिक प्रोसेस के प्रति।
हम्म। हम्म। जी।
जी। तो भारतीय जनतंत्र में जो सिस्टम ऑफ इलेक्शंस है उस पर भी चर्चा करना चाहूँगी।
हम्म। जी।
लोकसभा तथा विधानसभा दोनों के ही चुनाव हर पाँच साल में होते हैं।
हम्म।
इलेक्शंस जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज होते हैं उनके आधार पे होते हैं। कई बार सभी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में साथ में होते हैं या फिर फेजेस में होते हैं।
हम्म।
यहाँ पे एनसीईआरटी की बुक में एक टर्म मेंशन्ड है बाय इलेक्शंस या फिर उपचुनाव।
हम्म।
तो बच्चों को ये स्पष्ट करना बहुत ज़रूरी है कि बाय इलेक्शंस नॉर्मल चुनाव से कैसे डिफर करते हैं।
Right.
By elections are those elections which are held only for one constituency to fill the vacancy caused by death और resignation of a member.
हम्म।
अब ये वैकेंसी जो कॉज हुई है ना, इसके कई कारण हो सकते हैं कि भाई किसी ने उनको आउटस्टर कर दिया, जो भी रीजन है, तो चुनाव आयोग छह महीने के विदिन पुनः चुनाव करवाता है और उस उसकी रिक्ति भरता है और बाय इलेक्शन किसी एक ही पर्टिकुलर निर्वाचक मतलब निर्वाचन क्षेत्र के लिए होता है।
हम्म। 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 जी।
जैसे कि मैंने बताया कि हमारी लोकसभा में टोटल 543 सीट्स हैं and the representative elected from each Lok Sabha constituency is called as an MP.
हम्म। हम्म।
अगर मैं राज्यों की बात करूं तो राज्य विधानसभा में जो निर्वाचित होते हैं सदस्य, हम उनको एमएलएज बुलाते हैं या फिर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज बुलाते हैं।
हम्म।
आप ये देखेंगे कि एक पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है जो लोकसभा की, उसके अंदर कई असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज आती हैं और जो ये हर एक निर्वाचक क्षेत्र से एक ही कैंडिडेट इलेक्ट होकर आता है और अगले पाँच साल के लिए अपने क्षेत्र को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म।
आप देखेंगे पंचायतों और म्युनिसिपल इलेक्शंस में भी विलेजेस को, टाउन्स को कई वार्ड्स में बांट दिया जाता है और वहां से भी एक ही उम्मीदवार इलेक्ट होकर जाता है।
एनसीईआरटी बुक में अगर आप देखेंगे ना तो वहाँ पे भी एक टर्म और आता है रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज, जो बच्चों को थोड़ा डिफिकल्ट लगता है।
हम्म। जी।
तो रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज या आरक्षित क्षेत्र ऐसे क्षेत्र होते हैं जो एससीज और एसटीज की जो जनसंख्या है उनको रिप्रेजेंटेशन देने के लिए उनके लिए आरक्षित किए जाते हैं। अब इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि ये किसी अन्य सोशल ग्रुप के अधिकारों का हनन है, क्योंकि जो ये सीट्स आरक्षित की जाती हैं वो किस अनुपात में की जाती हैं कि टोटल जनसंख्या में S C S T population का क्या प्रतिशत है, उतने ही प्रतिशत में उन्हीं क्षेत्रों में ये सीट्स मतलब रिजर्व की जाती हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसलिए ये किसी भी सोशल ग्रुप के अधिकारों का हनन नहीं करता।
जी।
जैसे कि 26 जनवरी 2019 के आंकड़ों के हिसाब से लोकसभा में एससी के लिए आरक्षित सीट्स चौरासी हैं और अनुसूचित जनजाति के लिए जो सीट्स रिजर्व्ड हैं वो 47 हैं।
हम्म।
जी।
जी। तो मैम ये तो बात हुई रिप्रेजेंटेशन की और कई चीज़ें हमने आपसे जानी अभी तक। यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि चुनाव हो रहे हैं और बड़े बहुत बड़े स्तर पर हो रहे हैं, तो क्या कोई कोड ऑफ कंडक्ट भी होते हैं इन सभी चुनाव की प्रक्रिया के लिए मैम?
जी जी जी।
जी।
कोड ऑफ कंडक्ट या फिर आचार संहिता, the model code of conduct, बिल्कुल ये इलेक्शन कमीशन के द्वारा लागू किया जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
और ये कब फोर्स में आता है? जैसे ही इलेक्शंस का नोटिफिकेशन अनाउंस होता है तब से ये इम्प्लीमेंट होने लगता है।
हम्म।
और ये कब तक चलता है? जब तक इलेक्शंस के रिजल्ट अनाउंस नहीं हो जाते तब तक ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट सक्रिय होता है।
ओके। हम्म। हम्म।
अब इस दौरान क्या होता है? इस दौरान कोशिश की जाती है कि राजनीतिक दल या उनके उम्मीदवारों का जितना भी आचार व्यवहार है वो पूरा मोरालिटी के विदिन रहे, निष्पक्ष रहे।
हम्म। हम्म। निष्पक्ष रहे। ओके।
मतलब वो लोग जब भी अपना प्रचार करें, कैंपेनिंग करें, तो उनको ये चीज़ ध्यान में देनी होगी कि वो किसी पे पर्सनल एलिगेशंस ना लगाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब आप नीतियों को क्रिटिसाइज कर सक, कर सकते हैं, वो सफल रहीं या असफल रहीं, पर पर्सनल रिमार्क्स ना हो, किसी की मानहानि ना रहे।
हम्म।
और ऐसे अन्य कई, जैसे जब भी model code of conduct form में होता है ना, उस समय सरकार के द्वारा कोई एडहॉक अपॉइंटमेंट्स भी नहीं किए जा सकते, क्योंकि कहीं ना कहीं ये माना जाता है ये भी प्रभावित करने की कोशिश की जा रही है, जनता को अपने प्रभाव में लाने की कोशिश की जा रही है।
हम्म हम्म। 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 राइट। हम्म। जी। हाँ।
तो moral code of conduct plays its very important role.
hmm. हम्म। तो मैम जब हम इलेक्शंस की बात करते हैं तो क्योंकि इलेक्शंस एक गंभीर प्रक्रिया है और एक लंबी प्रक्रिया है, तो काफ़ी तरह के चैलेंजेस आते होंगे मैम, क्योंकि इलेक्शंस के दौरान और फिर इलेक्शन करवाने के लिए तो क्या-क्या वो चैलेंजेस आते हैं या आ सकते हैं, ये आप हमारे सभी जो भी दर्शक हैं देखने वाले मैम उन्हें बताएं मैम।
जी जी जी।
हम्म।
देखिए, इतने बड़े जनतांत्रिक देश में जब चुनाव करवाना होता है तो ये सभी की जिम्मेदारी बन जाती है कि सफलतापूर्वक चुनाव करवाए जाएं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
Although Election Commission of India इसकी मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, हमारे संविधान के आर्टिकल 324 में लिखा गया है कि जो हमारा चुनाव आयोग है उसका क्या काम है? निर्देशन करना, नियंत्रण करना और पूरी तरीके से एक निष्पक्ष प्रक्रिया रहे चुनाव की, ये असर्टेन करना, इसको सुनिश्चित करना, ये हमारे चुनाव आयोग का कार्य है।
हम्म।
पर जैसे भारत में कई धर्म, जाति, भाषा बोलने वाले लोग बाग हैं, तो कहीं ना कहीं लोगों की वो पेरोकियल पॉलिटिक्स हाईलाइट हो ही जाती है। तो चुनाव आयोग पूरी तरीके से कोशिश करता है कि जो इलेक्शन हो वो फ्री और फेयर हो, इसमें काले धन का प्रयोग ना हो, इसमें ऐसे उम्मीदवार पार्टिसिपेट ना करे जिनका कोई क्रिमिनल एंटीसीडेंट हो, है ना। तो मैं आपको बताना चाहूँगी, सुप्रीम कोर्ट ने भी कुछ निर्देशन दिए हैं। जो भी कैंडिडेट्स या उम्मीदवार चुनाव में खड़े होते हैं उनको कुछ डिक्लेरेशन सार्वजनिक रूप से करने पड़ते हैं जनता के सामने, जैसे कि क्या उनके खिलाफ कोई सीरियस क्रिमिनल केस पेंडिंग है कोर्ट में।
हम्म।
साथ ही साथ में जितने भी डिटेल्स उनके एसेट्स या लाइबिलिटीज के होते हैं, उनके उनके परिवारजनों के, वो सब इन लोगों को पब्लिक करना पड़ता है। साथ ही साथ में उम्मीदवारों की एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या हैं ये भी सार्वजनिक करना पड़ता है। ये सब व्यवस्थाएं क्यों की जाती हैं?
हम्म।
जिससे जनता एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सके कि मतलब गलत डिसीजन ना ले, पता तो चले वो चुनकर किसको भेज रहे हैं अगले पाँच साल के लिए लोकसभा में।
हम्म। हम्म।
तो ये है।
जी, तो मैम ये तो बात हुई इलेक्शन के दौरान आने वाले चैलेंजेस की, क्या सिस्टम रहता है। क्या कुछ और बातें हैं आपके पास हमारे दर्शकों के लिए, बच्चों के लिए, जो उनको जानना ज़रूरी है एट दिस एज और इस क्लास में, क्योंकि अभी अभी हमारे पास तकरीबन पाँच से छः मिनट के समय है इस सत्र के लिए, तो हम और भी बातें आपसे जानना चाहेंगे मैम।
जी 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 मैं इससे प्रीवियस वाली स्लाइड दिखाना चाहती थी जिसमें हम role of the Election Commission की बात करेंगे।
जी। हम्म।
आर्टिकल 324 के द्वारा भारतीय संविधान में इलेक्शन कमीशन के रोल्स बताए गए हैं। अच्छा, शुरुआत में जब आपको पता होगा कि 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है।
हम्म।
क्यों मनाया जाता है? क्योंकि उसी दिन हमारे प्रथम चुनाव आयोग की स्थापना की गई थी।
जी।
तो इलेक्शन कमीशन का पूरी जिम्मेदारी होती है कि सफलतापूर्वक बिल्कुल बिना किसी विघ्न के और बिल्कुल इम्पार्शियल तरीके से चुनाव संपन्न हो।
हम्म। हम्म।
तो conduct and control of elections, साथ ही साथ में announcement of the elections and declaration of the results, ये भी इलेक्शन कमीशन का ही कार्य है।
हम्म। हम्म।
अब हमने बात की थी मोरल कोड ऑफ कंडक्ट को इम्प्लीमेंट करना, और अगर कोई पार्टी या उसका उम्मीदवार उसका उल्लंघन करता है तो उसके लिए सजा सुनिश्चित करना।
हम्म।
साथ ही साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि इससे पहले क्या होता था, 78 से पहले क्या होता था कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट राजनीतिक दल और उनके उम्मीदवारों पे लागू होता था, पर बाद में इसमें एक बदलाव लाया गया और ये सत्तारूढ़ दल के ऊपर भी लागू हो गया।
हम्म। ओके।
तो इसका मतलब जो political party previously which was in power, अब उसको भी ये फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा देखा गया है कि कईयों बार सत्तारूढ़ पार्टी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी का दुरुपयोग करके चुनावों में उसका दुरुपयोग करके, शक्तियों का दुरुपयोग करके अपने फेवर में काम करने की कोशिश करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसको भी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में लाया गया। साथ ही साथ में transfer of government officials and when on election duty government officers work under the control of the EC and not the government. जैसा कि मैंने बताया, हम सभी लोग लोकसभा चुनाव में ड्यूटी पर थे और उस तरीके से उस, उस समय हम एक प्रकार से डेपुटेशन पे थे इलेक्शन कमीशन के अंडर, हमें वहीं रिपोर्ट करना पड़ता था, वो जब हमें ट्रेनिंग्स के लिए बुलाते थे हमें जाना पड़ता था।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक तरीके से we were directly working under them.
हम्म।
जी।
तो ये तो बात हुई मैम इलेक्शन कमीशन की।
जी।
और कुछ ऐसी बातें जो आप हमारे सभी जो बच्चों को जानना ज़रूरी है इलेक्शंस के बारे में, या फिर जो भी आज का हमारा जो ये पूरा चैप्टर रहा और उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें जो है बच्चों के साथ शेयर की गई, कुछ ऐसे की पॉइंट्स या फिर इम्पोर्टेंट बातें जो आप उनको बताना चाहें जो वो याद रखें।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
क्लास नाइन्थ की बुक ना बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही कलरफुल और बहुत ही इंटरैक्टिव जैसी बनाई गई है।
हम्म। हम्म।
तो मैं सभी बच्चों से कहूँगी जो बॉक्सेस वहाँ मेंशन किए गए हैं और वहाँ पे काफ़ी सारे मैप्स भी दिए गए हैं, उन मैप्स के नीचे कुछ सब क्लॉसेस और कुछ क्वेश्चंस मेंशन किए गए हैं बच्चों। प्लीज़ इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कोशिश ज़रूर करना, क्योंकि अगर आप उनको अटेम्प्ट कर लेंगे ना तो आपकी नॉलेज और क्लियर हो जाएगी, आपके फैक्ट्स क्लियर हो जाएंगे। तो एक आप वो देख सकते हैं।
हम्म।
साथ ही साथ में वहाँ पे कुछ स्टोरीज दी गई हैं। स्टोरीज, वो स्टोरीज बेसिकली क्या की गई हैं कि जब भी इलेक्टोरल प्रोसेस होता है तो कैसे कैसे इश्यूज उत्पन्न होते हैं, उनको स्टोरीज के द्वारा हाईलाइट किया गया है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो I think you know to have a better understanding of the chapter you must go thoroughly through the chapter and go through those stories also.
हम्म।
You must attempt writing those questions and the map too.
hmm. right Right तो ये कुछ बात है जो आप कर सकते हैं, वो सारी स्टोरीज़ और जितनी भी थियरी आपको मिले आप पढ़ें। और मैम मुझे लगता है कि अपने आसपास और भी बातों को बहुत ही ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है बच्चों को, क्योंकि अभी बहुत ही रिसेंट हमने इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया है और क्योंकि ये क्योंकि इतना बड़ा देश है हमारा, हम लोकतंत्र की हमारी जो एग्ज़ाम्पल है, उदाहरण है, वो दुनिया भर में दिया जाता है, तो उस लोकतंत्र को और मजबूत बनाता है हमारा इलेक्शंस, हमारे चुनाव। तो इन चुनावों के बारे में आप अपनी नॉलेज बढ़ा सकते हैं, जैसे आपको जहाँ पर मिले आप ज़रूर पढ़ें चीज़ों को, अपने बड़ों से भी पूछ सकते हैं, अपने टीचर्स से भी पूछ सकते हैं।
बिल्कुल।
तो मैम यहाँ पर हम इस सत्र को यहीं पर समाप्त करना चाहेंगे, लेकिन शोशिको मैम हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप स्टूडियो आए और आपने इतने अच्छे तरीके से पूरा चैप्टर हमारे सभी बच्चों तक पहुंचाया।
धन्यवाद। Thanks.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम बात कर रहे थे Electoral Politics पे और ये Social Science के नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए था। बच्चों आप अपने ऑब्जर्वेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करें, आप अपने आसपास अपने बड़ों से, अपने टीचर्स से आप ज़रूर पूछते रहें और जितने भी आपको जो मटेरियल मिल सकता है आप उसे ज़रूर पढ़ें। अभी फ़िलहाल हम एक ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव इंटरेक्शन के साथ हाजिर होंगे जिसमें हम ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम कंडक्ट कर रहे हैं और आज इस पाँच दिवसीय ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम का आखिरी दिन है। आप उसमें किस तरह से पार्टिसिपेट कर सकते हैं और कैसे आपको उसमें रजिस्टर करवाना होगा वो आपको उसी सत्र में बताया जाएगा। लेकिन अभी फ़िलहाल मुझे रेणु भट्ट को दें इस सत्र से अनुमति। नमस्कार।